अभिनेत्री shilpa shetty के पति राज कुंद्रा को एडल्ट फिल्म बनाने के आरोप में मुंबई पुलिस ने सोमवार को गिरफ्तार कर लिया था। पॉर्न फिल्म बनाने और उन्हें ऐप पर अपलोड करने के मामले में हिरासत में चल रहे shilpa shetty के पति राज कुंद्रा को लेकर पल-पल नई जानकारियां सामने आ रही हैं। मुंबई क्राइम ब्रांच लगातार राज कुंद्रा को लेकर नए खुलासे कर रही है, तो वहीं राज कुंद्रा के व्हाट्सएप चैट से भी बहुत सी चौंकाने वाली बात सामने आई है। बता दें कि राज कुंद्रा का नाम उनकी ही कंपनी के मैनेजिंग डायरेक्टर उमेश कामत ने लिया था, जिसे फरवरी में गिरफ्तार किया गया था। आपको बता दें कि बिजनेसमैन पर लगे आरोपों के बाद से ही शिल्पा को खूब ट्रोल किया जा रहा है। अभिनेत्री राज कुंद्रा के साथ कई कंपनियों में बिजनेस पार्टनर भी थी। shilpa shetty के नाम पर तेईस कंपनियां हैं और उनके पति नौ कंपनियों के मालिक हैं। शुक्रवार को मुंबई क्राइम ब्रांच ने शिल्पा और राज के जुहू वाले घर पर छापा मारा। वहां पुलिस राज को भी अपने साथ लेकर गई थी। इस दौरान shilpa shetty और उनके पति में खूब बहसबाजी हुई। पुलिस ने वहां शिल्पा से भी लंबे समय तक पूछताछ की। अभिनेत्री ने इस बात से भी साफ इनकार कर दिया कि उन्हें हॉटशॉट ऐप के बारे में कुछ पता था। सूत्रों की माने तो ये भी कहा जा रहा है कि पूछताछ के वक्त शिल्पा बहुत घबराई हुई भी थी। एक मीडिया रिपोर्ट के अनुसार जब पुलिस राज को लेकर उनके घर पहुंची तो दोनों पति-पत्नी में लंबे समय तक बहसबाजी हुई और उसके बाद शिल्पा खुद को रोक नहीं पाई और वो पुलिस के सामने ही फूट-फूट कर रोने लगी। आपको बता दें कि पुलिस को बयान दर्ज कराते वक्त भी शिल्पा काफी टूट चुकी थी। शिल्पा से जब पूछताछ हुई तो उन्होंने कहा कि उनके पति राज ने कोई पोर्नोग्राफिक कंटेंट नहीं बनाया है। उस कंटेंट को एडल्ट नहीं एरोटिका जरूर कहा जा सकता है और इस तरह का कंटेंट तो वेब सीरीज के रूप में कई ओटीटी प्लेटफॉर्म्स पर अवेलेबल है। इसी के साथ ही आपको बता दें कि मुंबई क्राइम ब्रांच की टीम shilpa shetty के बैंक अकाउंट्स की भी जांच कर रही है, क्योंकि शिल्पा वियान इंडस्ट्रीज के डायरेक्टर रह चुकी हैं और पिछले साल ही उन्होंने इस्तीफा दिया है। ऐसे में इंडस्ट्री से जुड़ी जानकारी जुटाने के लिए भी शिल्पा से दोबारा पूछताछ हो सकती है। आपको बता दें कि जब से राज कुंद्रा की कस्टडी को आगे बढ़ाया गया है और शिल्पा से पूछताछ हुई है, पुलिस को डाउट है कि कंपनी के पैसों से कहीं शिल्पा को कोई प्रॉफिट तो नहीं हुआ है। इस मामले में वो कितनी शामिल हैं, मुंबई क्राइम ब्रांच इस बारे में पता लगाने में जुटी है। तो इस खबर के साथ मैं थी चेल्सी सिंह। अगर आप हमें यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें और आपको हमारा ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें।